Hello everyone, science MK channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। NURSING वालों के लिए PERMANENT VACANCY यहाँ पर निकल चुकी है, जहाँ पर आपकी सैलरी एक लाख बयालीस हजार प्लस यहाँ पर रहने वाली है और ऑल इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसका लिंक एक्टिव हो चुका है। मैंने आपसे वादा किया था कि इस वैकेंसी का जैसे लिंक एक्टिव हो जाएगा तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो फाइनली यहाँ पर लिंक एक्टिव हो चुका है और आप आज से ही यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हो और आपके मुकेश सर आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आपको फॉर्म फिलअप करना है। और पिछले वीडियो में जो आपके कमेंट थे उनका रिप्लाई भी आपके मुकेश सर इस वीडियो में देने वाले हैं। तो चलिए वैकेंसी का अपडेट यहाँ पर देख लेते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, बीएससी NURSING वाले अप्लाई करेंगे, ठीक है, और जिन्होंने पोस्ट बीएससी NURSING कर रखा है वो भी यहाँ पर अप्लाई करेंगे, ठीक है, और जिन्होंने जीएनएम कर रखा है वो भी यहाँ पर अप्लाई करेंगे, ऑल इंडिया के कैंडिडेट, ठीक है। इंडियन NURSING काउंसिलिंग से आपका पंजीकरण होना चाहिए। तो आप चाहे राजस्थान के हो, चाहे मध्य प्रदेश के हो, ठीक है, चाहे यूपी के हो, बिहार के हो, कोई दिक्कत नहीं, आप कहीं के भी हो फॉर्म यहाँ पर फिलअप कर सकते हो। अभी मैं आपको बताऊंगा। और ये लास्ट डेट रहने वाली है 29 जुलाई 2022। तो इससे पहले पहले आपको फॉर्म यहाँ पर अप्लाई करना होगा। पूरा यहाँ पर देख सकते हो। देखिए ये आपकी PERMANENT VACANCY रहने वाली है, यानी कि अगर आपका यहाँ पर सिलेक्शन हो गया, यहाँ पर आपका नंबर आ गया, तो ज़िंदगी भर के लिए गवर्नमेंट जॉब आपको यहाँ पर मिल जाएगी और पर मंथ आपको सैलरी एक लाख बयालीस हज़ार आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए अपडेट यहाँ पर देख लेते हैं। और पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर चलो आप, क्योंकि ये नोटिफिकेशन तो मैंने आपको दिखा दिया था केंद्रीय होम्योपैथी वाली वैकेंसी का, बट अब इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर लिंक एक्टिव हो चुका है, वहां पर जाके हम देख लेते हैं। सो हम आ चुके हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, क्योंकि आपके बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं सर ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके पूरा प्रोसेस हमको बताइए, तो आप जैसा कहोगे वैसा मैं करने के लिए तैयार हूँ। बस आपको समझ में आना चाहिए, कोई भी डाउट आपको नहीं रहना चाहिए। हमारा यही लक्ष्य है, तभी जाके NURSING फील्ड आगे बढ़ेगा और आप लोगों का सपोर्ट मेरे को चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर central counselling of research in homeopathy की वैकेंसी रहने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर बीएससी NURSING जिन्होंने कर रखा है, किसी भी फील्ड से कर रखा हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। जीएनएम होना चाहिए, बीएससी NURSING होना चाहिए, पोस्ट बीएससी NURSING यहाँ पर होना चाहिए, तो आप अप्लाई कर सकोगे। तो इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर मैं आ चुका हूँ और इसका लिंक मैं आपको टेलीग्राम पर सेंड कर दूंगा और टेलीग्राम को फॉलो करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। तो ऑफिशियल वेबसाइट है C C R H India dot N I C dot in, ठीक है। देखो मैंने आपको यहाँ पर दिखा दिया अपडेट। अब यह है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट। अब यहाँ पर काफ़ी सारे नोटिफिकेशंस आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर नीचे भी काफ़ी सारे ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे होंगे, जैसे कि इंटरनल M R, ठीक है। यहाँ पर आप नेशनल कोलेब्रेशन देख पा रहे होंगे। यहाँ पर जो इनके टेंडर्स है, इनके जो भी टेंडर्स कम्युनिकेशन है और रिक्वायरमेंट का टैब आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर रिक्वायरमेंट का। तो इस वाले पर आपको क्लिक करना है क्योंकि आपको यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई करना है। तो रिक्वायरमेंट पे आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर हमने क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर आपको वैकेंसी और रिजल्ट का अपडेट यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। तो अब आपको वैकेंसी वाले पे क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे आप वैकेंसी वाले पे क्लिक करोगे तो कुछ नया इंटरफेस यहाँ पर ओपन होके आ जाएगा। ये रिलोड हो रहा है और नया पेज ओपन होने में थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लगेगा। ये लीजिए, फाइनली ये ओपन हो चुका है और काफ़ी सारे नोटिफिकेशंस यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर ये सारी वैकेंसीज निकली हुई है और यहाँ पर रिसर्च ऑफिसर के लिए ऑनलाइन अप्लाई का लिंक एक्टिव अवेलेबल है। अब यहाँ पर आपको स्टाफ नर्स का देखना होगा, तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन हमको करना होगा और काफ़ी सारी वैकेंसीज आपको यहाँ पर दिखाई दे रही होगी। तो आपको यहाँ पर देख पा रहे होंगे रिक्वायरमेंट स्टाफ नर्स और विज्ञापन नंबर सोलह दो हज़ार बाईस, ठीक है। तो ये रही आपके स्टाफ नर्स की वैकेंसी। तो जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो इसका फॉर्मेट यहाँ पर डाउनलोड हो जाता है और पूरा पीडीएफ आप आसानी से देख सकते हो। तो चलिए आपके सामने मैं क्लिक कर देता हूँ और ये डाउनलोड हमको करना होगा। सो फाइनली डाउनलोड हमने कर लिया है केंद्रीय होम्योपैथिक अनुसंधान परिषद का। ऑफिशियली लिंक यहाँ पर एक्टिव हो चुका है। अब आपको कौन सा फॉर्म यहाँ पर भरना होगा, तो नीचे स्क्रॉल डाउन आपको करना है क्योंकि अभी टाइम है आपके पास। तो ये वाला फॉर्म आपको भरना होगा, application post staff nurse in C C R H, ठीक है। तो ये विज्ञापन नंबर यहाँ पर आपको मिल गए और पासपोर्ट साइज का फोटो यहाँ पर आपको लगाना है, नाम, पता, एड्रेस, कैटेगरी और यहाँ पर आपको बैंक की डिटेल ये आपको भरनी है क्योंकि आपके बैंक में यहाँ पर बैंक की डिटेल वही भरनी है जिस पर आपको सैलरी चाहिए, जिस पर आपको मंथली वेतन चाहिए एक लाख बयालीस हज़ार, वही अकाउंट नंबर यहाँ पर भरने है ताकि उस अकाउंट पे आपको एक लाख बयालीस हज़ार पर माह मिल सके, ठीक है। ईमेल आईडी यहाँ पर आपको मेंशन करना है और आधार नंबर यहाँ पर मेंशन करना है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखो ये आपको खुद को भरना होगा, सिंपल सी बात है। अब यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन तो आप खुद समझदार हो, आप खुद इंटेलिजेंट हो, आपने बी एस NURSING कर रखा है, जे एन एम कर रखा है, तो आप बहुत इंटेलिजेंट हो। एग्जाम कौन से ईयर में पास किया था, कौन सी यूनिवर्सिटी, जो बेसिक जानकारी भरनी है, कौन से साल में पास किया था, कितने परसेंटेज बनाए आपने, बस वो भरना है, ठीक है। और यहाँ पर आपका एक्सपीरियंस, अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर एक्सपीरियंस बी एस NURSING वालों को भी चाहिए क्या, तो देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि यहाँ पर कम से कम फिफ्टी बेडेड जो हॉस्पिटल होता है वहाँ पर आपका कम से कम छः महीने का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर बीएस NURSING आपने कर रखा है तो यहाँ पर देखो आप बीएस NURSING और पोस्ट बीएस NURSING वालों के लिए यहाँ पर सिक्स मंथ का एक्सपीरियंस यानी कि छः महीने का अभ्यास मांगा गया है और जीएनएम वालों के लिए दो साल का यहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा गया है। तो I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब आपको फॉर्म भरने के बाद कहाँ पर भेजना है, तो यहाँ पर एड्रेस दे रखा है, ये पूरा देख लो आप, पूरा एड्रेस यहाँ पर देख लो। ये ट्वेंटी नाइन जुलाई इसकी क्लोजिंग डेट है, तो उससे पहले पहले आपको डीडी बनानी होगी, ठीक है, डीडी आपको बनानी होगी और डायरेक्टर जनरल इस नाम से, ठीक है, और दिए गए एड्रेस पे आपको भेजना होगा। जिससे कि एप्लीकेशन फीस यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, कितना फीस लगेगा वो मैंने आपको पहले बता दिया, तीन सौ रुपये यहाँ पर दे रखा है ओबीसी का, और यहाँ पर वोमेन का और ये एस सी एस टी वालों का बिल्कुल फ्री है, ठीक है। तो ये आपके लिए अच्छी बात है। और ये रहा एड्रेस, पूरा का पूरा एड्रेस यहाँ पर आपको सेंड करना होगा। तो इस प्रकार आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर दीजिए। और यहाँ पर जो सिलेक्शन का प्रोसेस है मैं आपको दिखा दूँ, सिलेक्शन का जो प्रोसेस है यहाँ पर रिटन टेस्ट के द्वारा होने वाला है। और क्वालिफाई नंबर यहाँ पर पैंतालीस परसेंट और चालीस परसेंट में आपका क्वालिफाई नंबर यहाँ पर रहने वाला है। तो इस तरीके से आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पर कल का जो कमेंट था उनको मैं देख लेता हूँ, नहीं तो आप बोलोगे सर आपने कमेंटों का रिप्लाई नहीं दिया, ठीक है। तो मैं कमेंटों का रिप्लाई तो देखो हर एक का दूँगा, हर एक का। तो चलिए देख लेते हैं कमेंटों को, और जो भी डाउट है उनको मैं क्लियर यहाँ पर कर दूँगा। सो फाइनली आपके कमेंट यहाँ पर मैंने ओपन कर लिए। सीमा चौधरी का कमेंट है, thank you so much sir, काफ़ी एक्टिव स्टूडेंट है, ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद Seema Chaudhary. Priyanka sir MSc nursing appearing भी फॉर्म भर सकते हैं क्या? देखो कल जो ब्रॉडकास्ट की वैकेंसी थी, चलो मैं आपको नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। कल जो ब्रॉडकास्ट की वैकेंसी थी उसको लेकर यहाँ पर कमेंट है, उसका नोटिफिकेशन मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये जो ब्रॉडकास्ट इंजीनियरिंग की वैकेंसी थी NURSING वालों के लिए, क्योंकि NURSING वालों के लिए तो हर एक दुनिया के हर कोने से वैकेंसी निकलती है, क्योंकि उनके बिना पूरी दुनिया अधूरी है। बिल्कुल सही सुना आपने, कोविड नाइन्टीन सबको पता है, पूरी दुनिया हिल गई थी, लेकिन NURSING वालों ने फिर भी अपनी जान की परवाह किए बगैर दुनिया को बचाया। गर्व होना चाहिए आपको। तो देखिए यहाँ पर ये न्यू दिल्ली के रहने वाली है और यहाँ पर स्टाफ नर्स की ट्वेंटी वैकेंसी और मिडवाइफ की वन वैकेंसी यहाँ पर थी, ठीक है। तो इसको लेकर डाउट है कि सर यहाँ पर एमएससी NURSING वाले अपेयरिंग वाले भर सकते हैं क्या? तो देखिए यहाँ पर साफ साफ बोल रखा है कि एमएससी NURSING आपका कंप्लीट होना चाहिए, आपका पंजीकरण होना चाहिए और साथ में आपका अभ्यास भी होना चाहिए।
तो यहाँ पर अपेयरिंग वाले नहीं भर सकते। और रही बात बीएस NURSING वालों की, तो बीएस NURSING करके दो साल का अभ्यास आपके पास होना चाहिए। अगर जीएनएम वाले हो तो चार साल का अभ्यास यहाँ पर होना चाहिए। सिंपल सी बात यहाँ पर बोली गई है, ब्रैकेट में आप खुद देख सकते हो, ठीक है। तो ये बहुत ही शानदार वैकेंसी है वैसे तो, ये देखिए। तो यहाँ पर I hope आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि अपेयरिंग वाले स्टूडेंट यहाँ पर नहीं भर सकते, किसी भी वैकेंसी में यहाँ पर अपेयरिंग वाले तो नहीं भर सकते। आपका कंप्लीट होना चाहिए और यहाँ पर एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप ब्रॉडकास्ट वाली जो वैकेंसी है वहाँ पर अप्लाई कर सकोगे। I hope Priyanka आपका कमेंट यहाँ पर क्लियर हो गया होगा। जस्सी चौधरी, एमपी में कब आएंगे बीएस NURSING फॉर्म? तो मध्य प्रदेश में अगले मंथ में, क्योंकि लास्ट जुलाई के बाद ही आएंगे। वीरेंद्र सिंह, सर यूपी में नहीं है क्या? तो यूपी में देखो ऑल इंडिया वाली काफ़ी सारी वैकेंसी यहाँ पर निकलती है। और रही बात यूपी की, तो यूपी में देखो यहाँ पर दो कमेंट है, पुष्पेंद्र का भी यही कमेंट है, यूपी में कब तक आएगी? तो यूपी में अभी फॉर्म भरे जा रहे हैं NURSING कोर्स के लिए। थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसा कि आप पर न्यूज़ आप देख पा रहे होंगे, क्योंकि मुकेश सर के पास तो हर एक NURSING की न्यूज़ होती है, हर एक दुनिया की हर एक न्यूज़। तो यहाँ पर देखो जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा होगा, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा होगा, उनको हमारी न्यूज़ मिलती रहेगी फ्री में। तो बीएस NURSING के लिए अभी यहाँ पर प्रवेश चल रहा है। यूपी में जो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ है, उन्होंने बोला है कि अभी यहाँ पर इसको बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो उनका ध्यान भी इस फील्ड में अब आ गया है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर प्रवेश चल रहा है, इसके बाद यहाँ पर बहुत सारी वैकेंसियाँ आने वाली है, तो चिंता आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। उत्तर प्रदेश वालों को बम्पर वैकेंसी यहाँ पर आने वाली है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा वेट आपको करना होगा, क्योंकि यहाँ पर अभी फॉर्म भरे जा रहे हैं एडमिशन के लिए, ठीक है। वीरेंद्र पुष्पेंद्र, यूपी में आ जाएगी, आने वाली, बस अभी प्रवेश इनका हो जाए, आपका नंबर है फिर वैकेंसी का। कल्पना, महाराष्ट्र की सीएचओ की वैकेंसी कब आएगी? देखो कल्पना, अभी सीएचओ की बहुत सारी वैकेंसी मैंने आपको बताई थी, ठीक है। तो महाराष्ट्र में जो वैकेंसी अभी निकली है, दस दिन पहले निकली है, अगर आपने देखा होगा वीडियो तो पता भी होगा। तो जैसे ही नेक्स्ट वैकेंसी आने वाली है आपके थर्ड वीक ऑफ जुलाई में, वो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, क्योंकि आपने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, तो कल्पना आपको मिल जाएगा, ठीक है। बस हमसे जुड़े रहो आप। शिवा सर, बीएस NURSING के फॉर्म एमपी में कब आएंगे? तो अगले महीने में आएंगे, लास्ट जुलाई के बाद आएंगे। जोहन का कमेंट है, सर ये कौन से स्टेट की वैकेंसी है? देखो मैंने आपको जो बताई थी ब्रॉडकास्ट की, वो दिल्ली की है। कहाँ की है? दिल्ली की, ठीक है। वहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है जोहन, दिल्ली की वैकेंसी है। पायल, राजस्थान एएनएम की वैकेंसी में पंजाब के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं क्या? देखो परसों काफ़ी दिनों पहले मैंने एक वैकेंसी बताई थी राजस्थान की, तो वहाँ पर ओनली राजस्थान वाले ही अप्लाई करेंगे, आउट ऑफ स्टेट नहीं अप्लाई कर सकते, ठीक है पायल, ओनली राजस्थान वाले।
सर जो वैकेंसी का वीडियो लाते हो, वैकेंसी का लिंक ओपन करने से लेकर फॉर्म भर के दिखाया करो। तो देखो मैं दिखाता हूँ, जैसे लिंक एक्टिव हो जाता है मैं आपको दिखाता हूँ फॉर्म भर के भी, ठीक है ना। अगर आपको यकीन नहीं होता तो आपके लिए लाइव आके भी मैं फॉर्म भरने के लिए तैयार हूँ। शिवा सर आपने थ्री डे से वीडियो नहीं दिया, बहुत अच्छा कमेंट है। तीन दिनों से वीडियो नहीं आया तो क्यों नहीं आया, इसका कारण मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर तीन दिनों से हमारा वीडियो इसलिए नहीं आया क्योंकि राजस्थान में तीन दिन से इंटरनेट सेवा क्या थी, बंद थी। अब आप बोलेंगे सर ये सेवा बंद क्यों थी, तो नीचे देख लो, उदयपुर में 28 जून को टेलर की हत्या यहाँ पर हो गई थी, मर्डर हो गया था खुलेआम, ठीक है। तो इसको लेकर यहाँ पर क्या हुआ कि धर्म यहाँ पर क्योंकि अलग-अलग धर्म में हुआ था, तो इस वजह से यहाँ पर पुलिस प्रशासन शांति बनाए रखने के लिए इंटरनेट सेवा को बंद कर दिया। नहीं तो क्योंकि सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा यहाँ पर न्यूज़ को वायरल करके आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कन्हैया लाल जो टेलर उदयपुर आप लिख देना गूगल पे, आपको पता लग जाएगा कि क्या यहाँ पर सिलसिला था, बहुत ही खतरनाक सिलसिला यहाँ पर था। तो तीन दिन से यहाँ पर इंटरनेट सेवा बंद थी, इसीलिए आपको वीडियो नहीं मिल पाया, क्योंकि अगर इंटरनेट नहीं होगा तो आप तक कम्युनिकेशन कैसे हो पाएगा, ठीक है शिवा। इस वजह से वीडियो नहीं आ पाया क्योंकि इंटरनेट सेवा बंद थी हमारे यहाँ। मनीष शर्मा, सवाई माधोपुर कितनी है सर? देखो ऑल राजस्थान में मनीष ये वैकेंसी आप अप्लाई कर देना, चाहे आप कोटा के हो, सवाई माधोपुर के हो, चित्तौड़ के हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, वो ऑल राजस्थान में रहने वाली मनीष, बस आपको फॉर्म भरना होगा और फॉर्म बहुत जल्द यहाँ पर निकलने वाले हैं। सीमा सर यूपी वाले राजस्थान में अप्लाई कर सकते हैं क्या जॉब के लिए? जो अभी वैकेंसी निकली थी उसमें तो ओनली राजस्थान वाले ही करेंगे, बट बहुत सारी ऐसे वैकेंसीज होती है जहाँ पर अप्लाई कर सकते हो और जैसे ही वो वैकेंसी आएगी तो हम आपको ज़रूर इन्फॉर्म करेंगे। तो इस तरीके से मैंने आपको जो कल वैकेंसी थी उसका अपडेट यहाँ पर दे दिया, और जो आज वाली जो वैकेंसी है, ये वाली वैकेंसी केंद्रीय होम्योपैथी अनुसंधान वाली, अगर इसको लेकर भी आपके मन में कुछ डाउट है तो सीधा कमेंट आप कर सकते हो, आपका अपना चैनल है, मुकेश सर आपको पूरा सपोर्ट करेंगे। बस आप टेलीग्राम को फॉलो कर लेना, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आप टेलीग्राम को फॉलो कर सकते हो ताकि हर एक लिंक आपको मिलती रहे। जैसे ये फॉर्म है मैं वहां पर भेजूंगा, जैसे लिंक है टेलीग्राम पर मैं आपको भेजूंगा, तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर गर्ल्स की, एस सी एस टी वालों की और फिजिकली हैंडीकैप्ड की कोई भी फीस नहीं है, फ्री में अप्लाई कर सकते हो यहाँ पे। तो कोई डाउट है तो सीधा आप कमेंट करो इस वैकेंसी को लेकर, केंद्रीय होम्योपैथी को लेकर कुछ डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हो। बाकी अगर आपने टेलीग्राम को फॉलो नहीं किया है तो टेलीग्राम को फॉलो कर लेना, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं सेंड कर दूंगा।